हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करेंगे anode ray tube experiment के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम लोग इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी के बारे में पढ़ चुके हैं, तो आज हम लोग पढ़ेंगे जो दूसरी डिस्कवरी हुई थी, किसकी हुई थी? proton की, और जिसका क्रेडिट जाता है ऑन पेपर E. Goldstein को। क्लियर है? तो अब ये discovery proton की हुई कैसे? तो इसके लिए एक सेटअप यूज़ किया गया और एक experiment किया गया। वो experiment कौन सा था? Anode ray tube experiment, और ये है इसका ओवरऑल सेटअप। जैसे कि आप सब जानते हैं कि उस समय discharge tube पे जो experiment था वो काफ़ी फेमस हो चुका था, क्योंकि हर कोई इसी tube पर experiment कर रहा था। कोई electrode के मटेरियल को चेंज करके, कोई discharge tube के अंदर जो गैस है उसको चेंज करके किसी न किसी पार्टिकल के बारे में जानने की कोशिश कर रहा था। तो एनोड रे ट्यूब में, anode ray tube experiment में क्या हुआ, ये आपको यहाँ पे सेटअप दिख रहा है। तो इसमें इन्होंने भी एक discharge tube लिया और यहाँ पे जो cathode है वो नेगेटिव टर्मिनल से अटैच्ड है और जो एनोड है वो पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच्ड है। क्लियर है? और ये है आपका tube जिसको हम लोग कहते हैं discharge tube, और ये discharge tube एक वैक्यूम पंप से कनेक्ट हो रखा है। इस वैक्यूम पंप का काम क्या होता है? इवैक्यूएशन करना। क्या करना? इवैक्यूएशन करना, मतलब इस discharge tube के अंदर जो भी गैस है उसे सक कर कर बाहर निकालना और इसमें एक ऐसी गैस भरना जिसकी प्रेशर की वैल्यू कितनी हो, ten to the power minus one M M H G. Clear है? उसके बाद इन्होंने क्या किया कि इन्होंने cathode और एनोड को एक high voltage पोटेंशियल से कनेक्ट किया, और जब इन्होंने ऐसा किया तो इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया कि एनोड से cathode की तरफ कुछ कलर्ड रेज जा रही हैं, कुछ कलर्ड रेज जा रही हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि cathode rays experiment के दौरान जो रेज थी वो कैसी थी? इनविजिबल थी। ठीक है, और इस experiment का जो लिंक है मैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ से एनोड से cathode की तरफ कलर्ड रेज जा रही थी, तो हमें कैसे पता चला ये कलर्ड रेज है? क्योंकि cathode के पीछे एक फ्लोरेसेंट मटेरियल लगा था। तो जब एनोड से cathode की तरफ कुछ रेज जा रही थी और वो इस फ्लोरेसेंट मटेरियल पे स्ट्राइक कर रही थी, तो ये वाला जो पार्ट है वो क्या हो रहा था? ग्लो कर रहा था। क्लियर हुआ? ग्लो कर रहा था। तो अब जो पॉजिटिव चीज़ है वो किसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही है? नेगेटिव चीज़ की तरफ। तो यहाँ से क्या डिस्कवर हुआ कि जो एनोड रेज है, जो एनोड रेज है, they are made up of They are made up of positive charged particle. किससे बने होते हैं वो? पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल से बने होते हैं। और यहाँ पर एक टर्म लिखा है परफोरेटेड। परफोरेटेड का क्या मतलब होता है? ये जो आपको cathode दिख रहा है ना, इस cathode में इन्होंने छोटे-छोटे होल्स कर रखे हैं, तो इसी छोटे-छोटे होल्स की वजह से हम इन्हें क्या बोलते हैं? Perforated cathode. क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करती हूँ तो प्रॉपर्टीज ऑफ एनोड रेज की, और जो प्रॉपर्टीज ऑफ एनोड रेज हैं that is basically similar to किसकी तरह? cathode रेज की प्रॉपर्टी की तरह ही, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो ये पॉइंट तो मैंने ऑलरेडी क्लियर हुआ कि जो भी हमारा पार्टिकल था वो नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट हो रहा था, तो जो एनोड रेज थी वो कैसी थी? वो पॉजिटिवली चार्ज थी। और बाकी properties same as it is है, they travel in a straight line, they possess kinetic energy, they are made up of small particles, they are deflected both in electric and magnetic field and they produce fluorescence. Clear है? नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ तो जो एनोड रेज थी इनका ओरिजिन क्या था, which is really very important. तो जो एनोड रेज थी उनका ओरिजिन था गैसियस आयन। अब इस चीज़ को मैं explain कर रही हूँ, ध्यान से सुनना। ये था आपका cathode और ये है आपका एनोड। जो cathode है वो नेगेटिवली चार्ज है, जो एनोड है वो पॉजिटिवली चार्ज है। और इसके बीच में बहुत सारे क्या है, इसके बीच में बहुत सारे गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, गैस के मॉलिक्यूल्स हैं। और आपने बाहर से एक पोटेंशियल अप्लाई कर दिया। क्या अप्लाई कर दिया? पोटेंशियल। क्लियर है? तो जब आपने पोटेंशियल अप्लाई किया तो आपने क्या देखा कि गैस से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं। और जब इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं तो वो किसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे? एनोड की तरफ, मतलब पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होंगे। क्लियर हुआ? और जब एनोड पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं तो जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, गैस के मॉलिक्यूल्स क्या हुए? ज़्यादा हो गए, तो जो आयनाइजेशन है वो भी क्या होगा? ज़्यादा होगा। लेकिन अगर मैं बात करती हूँ cathode में, cathode के केस में क्या हो रहा था कि जो आयनाइजेशन था वो कम हो रहा था। क्यों? क्योंकि जो प्रेशर की जो वैल्यू थी वो बहुत ही कम थी, that is ten to the power minus three M M of H G. तो पार्टिकल्स थे ही नहीं, उसमें पार्टिकल्स थे ही नहीं। अब इन गैस मॉलिक्यूल से जब इलेक्ट्रॉन निकल गया तो ये गैस मॉलिक्यूल्स कैसे हो गए? पॉजिटिवली चार्ज हो गए। ये गैस मॉलिक्यूल्स कैसे हुए? पॉजिटिवली चार्ज हो गए। तो ये जो गैस मॉलिक्यूल्स पॉजिटिवली चार्ज हो गए तो ये किसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे? नेगेटिव की तरफ। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि ये कौन सी रेज हैं? ये है आपकी एनोड रेज। कौन सी रेज है ये? ये है आपकी एनोड रेज। तो जो एनोड रेज होती हैं वो कैसी होती हैं? वो गैसियस आयन से बनी होती हैं। किससे बनी होती हैं? गैसियस आयन से। इस चीज़ का ध्यान रखना। और नेक्स्ट पॉइंट ये आता है, they depend upon nature of gas taken. इसका रीजन क्या है? ये है आपका discharge tube, ये है आपका discharge tube. अगर मैं हाइड्रोजन गैस ले रही हूँ तो हाइड्रोजन गैस के जो पार्टिकल होंगे वो छोटे होंगे, और अगर मैं ले रही हूँ हीलियम गैस तो उसके पार्टिकल्स थोड़े बड़े होंगे, और अगर मैं बात कर रही हूँ नियॉन गैस की तो उसके पार्टिकल्स और भी बड़े होंगे। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि जो आपकी एनोड रेज है वो किस पे डिपेंड करती है, नेचर ऑफ गैस जो हम कंसिडर्ड कर रहे हैं। क्लियर हुआ? अब यहाँ पर अगर मैं बात करती हूँ नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, तो एक चीज़ का ध्यान रखना, cathode के केस में हम ये डायरेक्टली कह सकते हैं कि जो cathode रेज होती हैं वो इलेक्ट्रॉन पार्टिकल से बनी होती हैं, बट एनोड के केस में हम ये नहीं कह सकते हैं। एनोड के केस में हम ये नहीं कह सकते हैं। अब जो चार्ज अपॉन मास रेशियो होगा एनोड रेज का, वो भी किस पे डिपेंड करेगा, नेचर ऑफ गैस पे, क्योंकि जो हमारा नेचर ऑफ गैस अगर चेंज हो रहा है तो पार्टिकल का साइज भी चेंज हो रहा है, तो उसी तरीके से जो चार्ज अपॉन मास रेशियो है वो भी किस पे डिपेंड करेगा, नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करेगा। तो अगर मैं इसको और ब्रीफली explain करूँ तो यहाँ से एक क्लियर हुआ कि जो हमारा एनोड रेज था, जो पॉजिटिवली चार्ज था, जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल था, वो हमारा फंडामेंटल पार्टिकल नहीं था। तो हमें कैसे पता चला कि हमारा फंडामेंटल पार्टिकल है क्या? तो कई साल तक ये experiment जब चलते रहे, काफ़ी टाइम तक जब ये experiment चलता रहा, तो उन्होंने ये चीज़ ऑब्जर्व करी कि जो चार्ज अपॉन मास का जो रेशियो है, चार्ज अपॉन मास का जो रेशियो है वो हाईएस्ट कब आ रहा है। तो चार्ज अपॉन मास का जो रेशियो है वो हाईएस्ट कब आ रहा है, वो हाईएस्ट तब आ रहा है जब हमने एक लाइटेस्ट गैस ली। लाइटेस्ट गैस का क्या मतलब है, that is hydrogen, जिसका मास क्या होता है, सबसे कम होता है, मिनिमम होता है। तो जब हमने हाइड्रोजन गैस ली तो हमने क्या ऑब्जर्व किया, जो चार्ज अपॉन मास का जो रेशियो है वो क्या आ रहा है, वो मैक्सिमम आ रहा है, वो मैक्सिमम आ रहा है। क्लियर हुआ? तो यहाँ से क्या कंक्लूड आया कि anode rays are made up of proton only in case of hydrogen. इस चीज का ध्यान रखना, इन केस ऑफ हाइड्रोजन जो एनोड रेज होती हैं वो किससे बनी होती हैं, proton से बनी होती है। क्लियर हुआ? जैसा कि आप सब जानते हैं कि हाइड्रोजन के अंदर क्या होता है, हाइड्रोजन के अंदर होता है एक इलेक्ट्रॉन और एक proton. ठीक है, न्यूट्रॉन तो होता नहीं है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि एक proton है, कई लोगों ने पूछा। तो आप सब जानते हैं कि जो हाइड्रोजन होता है उसके अंदर क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन होता है। और जॉन डाल्टन ने ये कहा था कि कोई भी जो atom होता है वो क्या होता है, वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। वो कैसा होता है, वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। तो अगर उसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन है तो उसी के अंदर एक proton डेफिनेटली होगा। न्यूट्रॉन तो हो नहीं सकता क्योंकि उस समय तक न्यूट्रॉन की डिस्कवरी नहीं हुई थी। ऑल्दो जे जे थॉम्सन ने ये बहुत टाइम पहले ही कंक्लूड कर दिया था कि अभी एक पार्टिकल और है, अभी एक पार्टिकल और है। क्यों उन्होंने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि जो atom का जो मास था ना वो इलेक्ट्रॉन और proton के मास को अगर हम लोग ऐड भी कर रहे थे तो भी वो atom के मास से मैच नहीं कर रहा था। क्लियर हुआ? तो यहाँ से इस experiment से हमें क्या पता चला कि अगर हाइड्रोजन गैस है तभी हम कह सकते हैं कि जो एनोड रेज है वो क्या है, are made up of proton. तो यहाँ से हमें दो चीज़ें पता चली कि proton पे जो चार्ज होता है वो कितना होता है, वो होता है plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और जो मास ऑफ proton होता है that is equivalent to one point six two five into ten to the power minus twenty seven K G. तो मैं ये कह सकती हूँ कि जो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, जो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है that will be negligible as compare to mass of proton, क्योंकि मास ऑफ proton है वो क्या है, वो 1837 टाइम्स, proton का जो मास है वो 1837 टाइम्स ज़्यादा है as compare to mass of electron. Clear हुआ? So this is all about the discovery of proton, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिगार्डिंग जेईई नीट। क्लियर हुआ? तो अगर आपको इस lecture से रिलेटेड फर्दर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। Till then keep smiling, keep shining and good bye.